हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे मैक्रोइकोनॉमिक्स यानी कि समष्टि अर्थशास्त्र एक परिचय का चैप्टर फोर, जिसका नाम है आय निर्धारण विद Notes के साथ। इसको हम आसान भाषा में समझेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें उपभोग उपभोग का मनोवैज्ञानिक नियम या उपभोग फलन। तो उपभोग फलन आय और उपभोग के संबंध को दर्शाता है, जिसके आधार पर केन्ज ने उपभोग के मनोवैज्ञानिक नियम का निर्माण किया। इस नियम के अनुसार आय के शून्य स्तर पर उपभोग व्यय शून्य नहीं होता। सेकंड, आय में वृद्धि के साथ साथ उपभोग में वृद्धि होती है, परंतु आय में वृद्धि की तुलना में कम अनुपात में। आय में वृद्धि के कारण उपभोग और बचत दोनों में वृद्धि होती है। आपको पता ही है, आय आप कमाओ या ना कमाओ, पैसे कमाओ ना कमाओ, पर आपको उपभोग तो करना ही होता है। इसलिए आय के शून्य स्तर पर भी उपभोग शून्य नहीं होता, जैसा कि टेबल पर दिखाया गया है। आय जीरो यानी कि कुछ भी ना कमाने पर भी आपका उपभोग पचास है, जिसे डायग्राम पर दिखाया गया है, आप देख सकते हैं उसको। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है उपभोग प्रवृत्ति तथा इसके प्रकार। उपभोग प्रवृत्ति वह तालिका है जो आय के भिन्न भिन्न स्तरों पर उपभोग की भिन्न भिन्न मात्राओं को दर्शाती है। ठीक है, इसके दो प्रकार है, औसत उपभोग प्रवृत्ति और एक सीमांत उपभोग प्रवृत्ति। औसत उपभोग प्रवृत्ति उपभोग और आय का अनुपात है। इसका रूल है A P C equal to C upon Y. A P C का मूल्य एक से अधिक हो सकता है यदि उपभोग आय से अधिक हो। सेकंड है सीमांत उपभोग प्रवृत्ति। सीमांत उपभोग प्रवृत्ति उपभोग में परिवर्तन और आय में परिवर्तन का अनुपात है। एम पी सी बराबर डेल्टा सी अपॉन में डेल्टा वाई। एम पी सी का मूल्य सामान्यतः एक से कम और शून्य से अधिक होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बचत प्रवृत्ति तथा इसके प्रकार। बचत प्रवृत्ति वह तालिका है जो आय के भिन्न भिन्न स्तरों पर बचत की भिन्न भिन्न मात्राओं को दर्शाती है। इसके दो प्रकार हैं, औसत बचत प्रवृत्ति और एक सीमांत बचत प्रवृत्ति। औसत बचत प्रवृत्ति बचत और आय का अनुपात है। A P S equal to S upon Y इसका रूल है। ए पी एस का मूल्य ऋणात्मक हो सकता है यदि उपभोग आय से अधिक हो। सीमांत बचत प्रवृत्ति है, सीमांत बचत प्रवृत्ति बचत में परिवर्तन और आय में परिवर्तन का अनुपात है। M P S equal to delta S upon में डेल्टा वाई, ये इसका रूल है। एम पी एस का मूल्य सामान्यतः एक से कम और शून्य से अधिक होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है निवेश गुणक का अर्थ। निवेश गुणक आय में परिवर्तन तथा निवेश में परिवर्तन का अनुपात है। माना एक अर्थव्यवस्था में पाँच सौ करोड़ का निवेश किया जाता है, जिससे आय में दो हज़ार करोड़ की वृद्धि होती है। इस स्थिति में निवेश गुणक चार होगा। अब ये कैसे होगा, रूल के अकॉर्डिंग समझेंगे। के बराबर डेल्टा वाई अपॉन में डेल्टा आई। जो के है वो गुणक है, वाई आय है, आई इन्वेस्टमेंट है। तो के बराबर दो हज़ार तो आ गई आय, पाँच सौ आ गया इन्वेस्टमेंट। जब इसको डिवाइड करोगे आ जाएगा चार। फिर है हमारा नेक्स्ट टॉपिक गुणक तथा एम पी एस में संबंध।
गुणक को के माना जाता है, आपको पता ही है, तथा एम गुणक तथा एम पी एस में ऋणात्मक संबंध है, अर्थात एम पी एस का मूल्य अधिक होने पर गुणक का मूल्य कम होगा तथा एम पी एस का मूल्य कम होने पर गुणक का मूल्य क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा गुणक तथा एम पी सी में संबंध। गुणक तथा एम पी सी में धनात्मक संबंध है, अर्थात एम पी एस का मूल्य अधिक होने पर गुणक का मूल्य अधिक होगा तथा एम पी सी का मूल्य कम होने पर गुणक का मूल्य कम होगा। इसका कारण यह है कि संपूर्ण अर्थव्यवस्था की दृष्टि में एक व्यक्ति का व्यय दूसरे व्यक्ति की आय होती है। यदि एम पी सी अधिक है, अर्थात व्यक्ति अपनी आय का अधिकतर हिस्सा खर्च करता है, तो इससे अन्य लोगों की आय में वृद्धि होगी तथा यह प्रक्रिया चलती रहेगी। अगर सपोज कीजिए आपको एम पी सी आपको दे रखा है जीरो पॉइंट नाइन, तो इसका रूल है K equal to one upon one minus M P C, K बराबर one upon one minus zero point nine, जो कि हमें पता है M P S M P C की वैल्यू है। Q equal to one upon zero point one, K equal to ten, ten इसका आंसर आ जाएगा। इसको सॉल्व करना पड़ेगा आपको। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है गुणक का कार्यकरण या निवेश में वृद्धि से आय में होने वाली वृद्धि को समझाइए। निवेश में वृद्धि करने से आय में वृद्धि होती है, आय में वृद्धि करने से उपभोग में वृद्धि होती है, उपभोग में वृद्धि होने से आय में वृद्धि होती है तथा यह प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। इसको टेबल के जरिए आपको दर्शाना होगा एग्जाम में भी। अवस्थाएं दे रखी है A B C D E, निवेश में वृद्धि हंड्रेड दे रखी है जो कि कांस्टेंट है यानी कि स्थिर है। आय में वृद्धि आपको एज it is, उपभोग में वृद्धि और बचत में वृद्धि एज it is ही पूरा का पूरा जितना भी हमने वीडियो में टॉपिक बनाए हैं सेम लिखने होंगे। गुणक के दो प्रकार से, गुणक जो है दो प्रकार से कार्य करता है। फर्स्ट पॉइंट है इसका निवेश के अनुकूल प्रक्रिया। इसमें निवेश में वृद्धि करने पर आय में वृद्धि, आय में कई अधिक वृद्धि होती है। जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है, वास्तविक एडी है, रेड उसमें दिखा रखा है, और आवश्यकता कितने की है एडी की, एल वन की यानी कि। फिर है सेकंड पॉइंट निवेश के प्रतिकूल प्रक्रिया। इसमें निवेश में कमी करने पर आय में कई अधिक कमी होती है, तो आय में कमी दिखाई गई है इसके अंदर। जब निवेश में कमी हुई, एल से एल वन हो गया है, वास्तविक से आवश्यकता नीचे की ओर जा रही है, तो आय में क्या हो गया है, इससे बहुत अधिक कमी हो गई है। ये हमारा चैप्टर यहीं कवर होता है।